देखिए हम लोग 6.2 कर रहे हैं। अब देखिए आपका जो अगला एग्जाम्पल है 100 डिवाइड बाई 20, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन से करना है। 100 में से 20 माइनस किया तो आपके पास क्या आ जाएगा, 80 आ जाएगा, राइट। 80 को हम अगेन 20 में से माइनस करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ पर 60 आ जाएगा। 60 को अगेन 20 से माइनस करिए, 20 में इसमें से माइनस करिए तो 40 आ जाएगा। 40 में से 20 माइनस करिए तो we will get 20। Then 20 में से 20 को माइनस किया तो you will get 0, राइट। तो 1 time, 2 time, 3 time, 4 time and this is your 5 time. तो you will write here 5। आई बात समझ में बच्चे? तो इस तरीके से आपने रिपीटेड सब्ट्रैक्शन कंप्लीट करना है। 500 डिवाइडेड बाई 100, तो 500 में से 100 माइनस करेंगे तो we will get 400। अगेन 400 में से 100 माइनस करेंगे तो वी विल गेट 300। फिर अगेन माइनस करेंगे तो we will get 200, then 100, then 100 minus 100 0। You will stop here, यहाँ रुक जाएंगे। 1 2 3 4 5, it means 500 divided by 100 5। ठीक है बच्चे, अब अगला देखिए 1000 डिवाइडेड बाई 500, 1000 में से 500 को माइनस करेंगे तो 500 आएगा। 500 को अगेन 500 से माइनस करेंगे you will get 0, only 2 time, यहाँ 2 लिखेंगे तो आप 1000 को जब 500 से डिवाइड करेंगे तो 2 आपको मिलेगा। ठीक है बच्चे, 48 डिवाइडेड बाई 16, 48 में से 16 माइनस करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, देखिए 48 में से यू विल गेट 32। ठीक है, 32 मिला, 32 में से 16 माइनस करिए, 16 आएगा, 16 अगेन 16 माइनस करिए तो यहाँ पर आपका आ गया 0। तो 1 2 3, यानी कि आपका 3 टाइम डिवाइड होगा 48 16 से। बहुत इजी प्रोसेस है बेटा। अब अगला है six, sixty four divided by eight, sixty four में से 8 को माइनस करेंगे तो आप कितना मिलेगा, देखिए 64 में से जब आप 8 को माइनस करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, देखिए अब आपको मिलेगा 56। 56 में से आप 8 को माइनस करेंगे, आप अगेन देखिए 16 में से 8 गए 8, 48, अगेन आप 8 को माइनस करेंगे तो आपका आएगा 40 माइनस 8, फिर आएगा 32 minus 8, then you will get 32 में से 8 को माइनस करा तो हमने कितना आया बच्चे, देखिए thirty two minus thirty two minus eight आपका हो गया 24, 24 minus 8 we will get how much we will 16, right बेटा, 16 minus 8 you will get 8, 8 minus 8 you will get 0, right. In this way we have completed this. देखिए 1 time, 2 time, 3 time, 4 time, 5 time, 6, 7, 8, means 64 divided by 8 you will get 8.
समझ आई बच्चे? तो आपकी इस तरीके से ये सारी एक्सरसाइज हमने कंप्लीट करी। देखिए अब आपका सेवेंथ एग्जाम्पल 144 डिवाइडेड बाय 12। देखिए बच्चा 144 में से हमने 12 माइनस किया 132 आया, 132 में से 12 माइनस किया 120 आया, 120 में से 12 माइनस किया 108, देन 96, फिर 84, फिर 72, 60, 48, 36, फिर उसके बाद 24, फिर 12 माइनस 12 0। मीन्स हमने 12 टाइम डिवाइड किया, माइनस किया है, तो you will write here 12। ठीक है बच्चे, बहुत इजी एक्सरसाइज है। उसके बाद 120 डिवाइड बाई 15, 120 में से 15 डिवाइड किया तो 105, 2 टाइम हो गया, 1 टाइम ये था, 2 टाइम, फिर आपको थर्ड टाइम मिला 90 माइनस 15, 75 माइनस 15, 60 माइनस 15, 45 माइनस 16, सॉरी 15, 16 नहीं, सॉरी 15, 15, 30 माइनस 15, 7, फिर 15 माइनस 15, 8। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, you will write here 8। 120 का 15 में जब डिवाइड करेंगे तो 8 आपको मिलेगा। ठीक है, इसी तरीके से 9 एग्जाम्पल में देखिए 112 डिवाइडेड बाई 16, 112 में से 16 डिवाइड माइनस किया तो 96, 96 में से 16 माइनस किया 80, 80 में से 64 माइनस सिक्सटी, 16 माइनस किया 64, फिर 64 में से 16 माइनस किया 48, देन 32, देन 16 माइनस 16 0। तो 1 2 3 4 5 6 7, you will write here 7। ठीक है बच्चे, अब 117 डिवाइडेड बाई 13, 117 में से 13 माइनस किया 104, 10 में 4, मतलब बेटा इस तरीके से हमने जब तक आपको डिवाइड, देखिए बेटा आपको मैंने बताया ये आपका होता है डिविडेंड, ये होता है आपका डिवाइज़र और ये होता है आपका क्वोशेंट। ठीक है, this is your divisor, this is your dividend, this is your divisor, this is your quotient. आप लोग जब तक आप इसको माइनस करते रहेंगे डिविडेंड को डिवाइज़र से, तब तक आप लोगों का ज़ीरो ना आ जाए। जब आपका ज़ीरो आ जाएगा यू विल स्टॉप हेयर। उसके बाद जितनी बार आपने माइनस किया है उसका आपका क्वोशेंट हो जाएगा, राइट। तो देखिए जैसे हमने यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 टाइम माइनस किया तो आपका your quotient will be 9। ठीक है बच्चे, इस तरीके से आपकी 6.2 एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। इसको आप यहाँ डेट डाल लीजिए आज की और यहाँ क्लास वर्क लिख लीजिए और इसको आप प्रैक्टिस वर्क में अच्छे से कर लीजिएगा बच्चे। और आपको मैं दोबारा एक बात कह रही थी कि आप लोग अपनी नोटबुक में टेबल्स ज़रूर लिख लीजिएगा। अपनी नोटबुक में आप 0 से लेकर बच्चे 15 तक एटलीस्ट आपको अपनी नोटबुक में टेबल सबने लिखनी है। ठीक है बच्चे, जब आपको टेबल का कॉन्सेप्ट आएगा तभी आप लोग ये वाले सम्स को कर पाओगे। ठीक है।